पिछे माउंटेन है ये साइड में जंगल है और आज जो नायट की केम्पिंग है वो यहीं करेंगे तो स्टिप चड़ाई है तेज चड़ाई ट्रेंकिंग करना टफ कि मिट्टी का टिला है तो हम स्पूल भी है चड़ते चड़ते तो हलो गाइज वेलकम टो एन नीव वीडियो स्वागता आपका एक और इस नए कमाल फ्रेश वीडियो में और आज फिर ऑन लुए फ्रेश आप रिखते हैं डियूत करनों जोड करने आएख केम्पिंग तो नाइट याँट का प्लैन बना और लैक कि दीखते हैं आगे का क्या सीदा है काने वगेरा काना पीने का वो सारा सिस्टम आपको दिखाएंगे केंपिंग के लिए नाइट स्टे का जो जगह है वह आपको दिखाएंगे सारा समान लगेज हो यहां पर रखा हुआ है और हम एक ऐसी जगह पर है चारोत्रप बबुल के पेड़ और पिछे की साइड पहाड में कर दोस्तों छलते दोस्तों एक अच्छी जगह ढूंटने और रात को कैंपिंग के लिए टेंट के लिए एची जगह देखेंगे और जहां पर अच्छी जगह मिली महां आज का स्टे करेंगे रात को रुकेंगे और खाने पीने का वगरा जो भी प्रोग्राम है वह तेको जी राम राम साथ है आपनों नाम वीडियो और आज परलों केम्प है केम्प रहाँ आपा एक डूंगर मत है तो उन्हें अठे है डूंगरी जड़ा तो देखो तेन चार्यां चार्या मंड़ाई कहीं यह बंगरा पेड़ है एक हो देखो बाइवाय मारे साथ है ओ आपा आपा एडवेंचर लाइब तो जीवा थोड़ी गणी आपा अपा रात्रों एडवेंचर है उको पूरों एंजोय गराला तो मंकी ओ बैसा चलों खाना पिनारी वियोस ताप बटाई गराला रोकल रात ने बटाई आपा रहाए आपा रहाए बटाई अबाटाई रेवंडर वियोस्ता कराला तो बटे आप मां लकड़ी वकड़ी जड़ाए ने बटे रातन पूरी तबबर वियोस्ता कराला तो देखो वैसा आगा-गे की बढ़ेला तो लगेज वह ले लिया और जो जगे आपको दिखाई नीचे वहाँ चलते हैं और देखते हैं कि वह रुखने की जगे है वह कैसी होती है तो सरदियों के कपड़े हैं तो उस वज़े से जो ट्रेवल बेग है वह काफी हेवी है और देखी कितनी डल्वान है तो चलना थोड़ा सा टफ है कमल भाईशाब आ रहे हैं पिछे आराम से उनके पास जो मारी वाटर की बोटल है बड वह है मेरे पास एक केमरा बेग है और ट्रेवल बेग इसके अंदर अपना टेंट का सारा सामान खाने पीने का सामान और रिकॉर्डने का सामान को कि काफी हेवी है हां रिकॉर्ड गर रहा है आराम से को प्रगन हो ली बात नहीं है तो केम्पिंग के लिए यहां हम देंगे डेरा आज का रात का और देखते हैं नाइट का सीन अभी प्रगन टेंट सेट करेंगे और उसके बाद जोश्तों यह जगह करिए हमने सेलेक्ट और यहां लगाएंगे केम्प यह जो पत्तर पड़े हैं इस जगह केम्प लगाएंगे और वहां सामने की और वह जगह पर हम बोनफायर और खाने का सिस्टम रखेंगे तो मैं टेंट लगाने कोशिच करता हूँ इस जगह को तोड़ी से सही करता हूँ तो गाइज टेंट है वह लग चुका है और अब लगेज है उसको डंग से रखते हैं और इस टेंट की जो सपोर्ट है उन सपोर्ट को ठीक से करते हैं उसके बाद में अंदर विच्छा विच्छा के अंदर का काम सावी सेट करेंगे उसके बाद में आगेगा सिस्टम रहेंगे तो बोनफायर के लिए यह भी कुछ करना पड़ेगा और उसके लिए हमें चाहिए बड़ी बड़ी और मोटी लकडियों तो सबसेल यह तो गिली है तो इसका तो कोई फाइदा नहीं है तो क्रेंक्या यह हमारा आज का खाने के लिए जो समान हम लेके आए हैं वो और यह जो समान है यह समान लेके आए हैं तो इसमें है दही और इसमें पनीर और इसके लावा इसमें बैसन है और यह कुकिंग ओईल इसके लावा इचाकू और यह सारे हमारे बर्खन तो गिलास निकालेता हूँ बहर इसके अंदर मसाले है और इसके अंदर इसक्यू है तो यह इसक्यू है प्राइपेंड है और प्लेट्स है यह प्लेट्स है यह स्पैचूलिए यह हमारे पास कड़ाही और इसको कड़ाही के जगह हम काम मेलेंगे तो यह हमारे पास आज का खाना बनाने के लिए स्टोव तो यह स्टोव मैं निकाल लेता हूं इसको एक बार और इसको कम्प्लीट निकाल के फिट करता हूं तो सबसे पहले इस प्लेट के में कोई जरूरत नहीं है तो यह कटोरी किसी और काम में आ सकते हैं इसको लग रिख देंगे और इसके बाद में यह हमारा आज का स्टोव तो दोस्तो सारा समान तित्र वितर कर लिया उसके बावजूद आग जलाने के लिए हमें ना तो 25 मिली और ना ही लाइटर तो आइगेस हम भूल गए तो अब करना क्या है हमेंने बेजा है मेरे साथ जो मेरे बड़े बाई है उनको और देखते हैं वो माचिस लेके कब तक डोटेंगे तो इस जिगे पावर बिंग है और यह LED बल्ब तो बाहर का महूल ऐसा है की अंदेरा होने वाला है और थोड़ा थोड़ा अंदेरा है वो हो गया है तो हम देखते हैं पहला काम आग जलाने का तो पहले आग जला लेते हैं और उसके बाद में खाना बनाने का तो खाना भी बनाएंगे पहले आग जलाने का काम तो प्रोसीजर यह कंप्लीट कर लेते हैं पिछले दो दिन से क्या कंटिल में उसलिए बारिस हो रही है उस वज़े से लकडिया है वो गीली-गीली सी हो रही है तो मुझे यह कफी परिसान सा हो रहा है महुलास तो देखते हैं आग कितना सपोर्ट करती है हमें दोस्तों आग जला लेकिन लकडिया वो गीली है तो उस वज़े से आग जलाने में काके दिक्कत हो रही है तो लगता है कि काम बन जाएगा काम बन तो जाएगा लेकिन फिर खाना बनाने में दिक्कत आएगी क्योंकि यह जो हमारा स्टोव है इस स्टोव के अंतर डालने के लिए ना तो फिर कोईले और नहीं हमारे पास और लकडियां तो सुकी लकडि नहीं होने के वज़े से तोड़ी दिक्कत हो रही है और देखते हैं अभी तो ठंड हैं नहीं है नौर्म नॉर्मल नॉर्मल ठंड है लेकिन जैसे जैसे रात डिलेगी वैसे वैसे ठंड भी बढ़ेगी तो मैं अभी स्टोव को तो रख देता हूं अंदर क्योंकि जो हमारा सबजी बनाने का प्रोग्राम है उसको हम डारेक्ट सीदे जो हमारी यह आग जला रखी है हमने इस आग के इसको तो मैं रख देता हूं अंदर पेक करके और उसके बाद में देखते हैं अगी का प्रोसेस क्या होता है तो इसको मैं रख देता हूं एक बार अंदर तो यह हमारा रास्ता तो और यह एंदर की जगह तो सबसे पहले इसको फिर से पेक करते हैं तो इसको डाल देता हूं इसके अंदर अगली चीज है वो है हमें सब्जी बनानी है तो सब्जी के लिए सबसे पहले सब्से पहले कुछ प्याज है साथ में तो सब्से पहले यह जो प्याज है इस प्याज को कटेंगे और इसको काटना किस प्रकार से है तो बारीक नहीं काटना हम अपने टिका बनाएंगे तो अपने टिका बनाने के लिए प्याज जैदा बारीक नहीं कटेगा तो उसके लिए मैं चिलता हूँ प्याज तो प्याज काट लिए और खुलते हैं पनीर को तो पनीर को खुलेंगे बाद में सबसे पहले लेंगे हम दही तो यह दही ले लिया हमने और अब उसके बाद मिलेंगे मसाले तो मसालों का पैकेट यहां है मसालों का पैकेट में सबसे पहले लेंगे हम मिर्च पाउडर तो यह मिर्च पाउडर इसके बाद में डालेंगे हल्दी पाउडर तो हल्दी पाउडर हाप स्पून हल्दी पाउडर और इसके बाद में सॉल्ट तो सॉल्ट के लिए यह मिक्स कर लिए मसाले इनको में पेक करेके रख दीता हूँ और और अब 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 इसको थोड़ा अचा पैट लेंगे दही के साथ में तो दे के साथ में इसको फेंट लेते हैं तो इसको दे के साथ में हमने फेंट लिया अब निकालेंगे हम अपना जो यह पनीर लेकिया थे उसको और इसके लिए केची देखनी पड़ेगी इसके अंदर केची होगी शाहिद केची तो नहीं है नाइफ है तो नाइफ से गट लेगे कर ददो नाइफ है लेकिया थी यह पांदИ पांदो प्रस्टप दिलाओ टाँ तुप लेकिया जहरेगी कि जड़ा हैं तो भी दिलाँैशेें इसका प्रस्टप्वरेगण टाँंदर का ज़ी उन्सीएम ग्रस्टपवरेंशना दे ऊसका थाँशना अजा नहीं तो यहारे आपन ये निकाल लिया अब प्याज के बड़ी बड़ी पीसेज करने तो उन पीसेज को हम पीसेज आप से करेंगे करेंगे लिया निए आप से करेंगे करेंगे। हुआ है तो हम काटेंगे पनीर, तो पनीर के पहले करेंगे स्लाइसेस, ज्यादा बड़े स्लाइसेस नहीं करेंगे, नहीं तो वो इस्क्यू के अंदर सेट नहीं होंगे, पनीर के पिसेस भी रेड़ी है, यह मसाला भी रेड़ी है, तो इसको सबसे पहले, इसको मिक्स कर दोते हैं, ओइल के साथ में, जाल देंगे पनीर के पिसेस, जो हमने कट किये हैं, तो यह जो मसाला हमने पहले बनाया है, यह इसके कंप्लेटली चिपक जाना चाहिए, पनीर की वो टूटे फूटे नहीं, तो इसको भी ध्यान में रखना है, तो इसको कुछ दिर के लिए अब रख देते हैं, तो दोस्तों यह सीन चल रहा है, और आ गए वो अच्छे से जलार की है, और टेंट के अंदर से ऐसा कुछ न जा रहा है बाहर का, उमीद है यह वीडियो आपको पसंदा रहा होगा, और पसंदा रहा है तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, तो दोस्तों इसको काफे देर हो गई, और यह सेठ है, तो बेक्ते हैं, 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 याद आणिस से cher अबंस यह जदो है उठ ouaisलो प्रजालों रखल具 है जोठने कि अजे घे झाल ने जाए लाग रिए जिलिए तर्ड रर्डिने कर देखिए पे अदैользिर भॉयर्ण मनेर बलनों नीच आए जेंगे झाल जा झाल भी तो कि अनीच यूई अजा कि लगण ठाव रड़ें गया जैए और गुछ जड़े वे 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 टुछ जड़े वे वे बहु जड़े वे वे विख फिल्ले टेख दिया लाएट कमान लांच नवान पकड़ सरकालले वोल्य वाले इन अट्वम पकड़े अट्वम पकड़े विखर सरकालले बंदट्टु के न पिटतले लिखला वोल्य वोल्य गाळवजिग रिख्वेट कुला लागो ना पनेर हां शिगो अला उन्हें चान्द रूकर तो उन्हें चान्द रूकर अब येगला ना समाल था पठीन लान बूबगो शिगो कंधी कहा मनाल अंतु लागो ना शिगो खलेश यह जैसा कि आप देख रहे हैं हम टेंट के अंदर आ गए है तो जो खाना हमने बनाया है वो पता नहीं इस वाद में तो कैसा है लेकिन दिखने में कापी शानदार है और रोटी तो हम घर से बनवा के लाए थे और यहां आके हमने सब्जी बना ली और कुछे पकोडी भी तो देखते हैं दोस्तों अभी हम टेंट के अंदर हैं और दिखाते हैं आपको दोस्तों यह तो है पकोडी और यह है पनेरी सब्जी यह गर से हम रोटी बनवा के लाए थे तो अभी खाना खाएंगे और देंगे अपने आपको स्वाज में देखते हैं कैसा बना है तो दोस्तों तूट तूट बड़ा रोटी है और देखते हैं कैसा बना है करते हैं शुरूट यह आपके लिए यह आप सबके लिए यह आप सबके लिए दोस्तों अपनी महनत से बना के खाने का मज़ा ही कुछ हो रहा है स्वाद बले कैसा हो लेकिन आपी जो महनत है उस वाद को दुगना कर देती हैं इंदम काफी लाजवाब मिलते हैं आप से खनक आने के बाद गाइज खनक आ लिया है और अब लेट चुके हैं तो सुने का तो कोई फिलाल प्लैन है नहीं देखते हैं कब नेंद आती है कोई टाइम हो गया करीब करीब दस बच चुकी है तो देखते हैं कोई अपडेट होगी तो मैं वीडियो में बोल दूंगा और नहीं तो मिलते हैं फिर सुबह गाइज सुबह हो चुकी है टाइम हो गया करीब करीब 6 सब अच्छे हो गई है और बहर अभी भी अंदेरा है रात बर आराम से सो गए नेंद आई अच्छी तो अभी यहां खुली 6 बजे तो काफी सही नेंद आई बाहर और ओस है वो काफी गिरी इस वज़े से टेंट का जो आउटर सेल है वो गिला है और उस वज़े से टेंट ठना की ठंडा तो नहीं था बट स्टिल गिला होनी की वज़े से कुछ ठंड है वो ज़्यादा है और बहर है वो भी काफी अंदेरा तो देखाता हूँ आपको बाहर का सीन देखिए दोस्तों बाहर भी भी पूरा अंदेरा है चेमत चुकी है फिर भी अंदेरा है और देखिए तो बाहर का सीन कुछ ऐसा है अब इतनी जल्दी तो क्या करेगी टेंड में बाहर निकल की अभी तो कभी टाइम है दिन निकलने में और देखते हैं तब तक क्या करते हैं कुछ टाइम पास करते हैं और यह हमारे टेंट के बाहर का जो सीन है सुबह का वह इस तरफ से संडराइज होगा आग जलाने की सोच रहे थी लेकिन पोस्ट गिरने के कारण सब बुच्चियां पर गिला हो गया है तो अब आग जला नहीं सकते तो टेंट के अंदर ही बैठा रहने पड़ेगा धुन्दो रखी है तो उस वज़े से अब इतनी जल्ली भार नहीं निकल सकते दोस्तों ताइम हो गया निकलने का और टेंट को कर दिया है खाली अब करता हूं मैं टेंट को पेक फिर यह जो वाटर बोटल है इसको करके खाली और इसको बेक में और मिलते हैं आप से सीधे आगे अब तक आप ये टाइम लेप्स एंज्जोई कीजिए तो दोस्तो समान हो गया पेक निकलते हैं पहले में टेवल बेक लेता हूं उसके बाद में केमरा बेक और फिर यहां से निकलते हैं केम्पिंग डन जगह के लिए अलवीदा मिलते हैं उमिद करते हैं अदि आप पसंद आया है और पसंद आया है आपने यहां तक देख लिए तो वीडियो को लाइक किये बिना और अपने वीजिज कमेंट के अंदर बताए बिना मत जाना और अगर आप यस चैनल पर नए हो औ अब ये तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस परकार नए ने वीडियो आपको देखने के लिए मिलेंगे तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहिन गुडबाइ